जी हाँ, एक बार फिर आप सबका स्वागत है Cricket Chronicles with Chandresh पे और रोज़ की तरह आज एक बार फिर मैं आपके साथ जुड़ गया हूँ। बहुत सारी और डेवलपमेंट्स हुए हैं Cricket में पिछले 24 घंटे में। आपको पता ही है कि gautamgambhir को नया हेड कोच अपॉइंट कर दिया गया था। कल रात को आठ बजे के करीब अनाउंसमेंट आया और उसके बाद जो है काफ़ी बातें हुई है gautamgambhir को लेकर, वो किस तरह के कोच होंगे, क्या होगा, कैसे होगा, क्यों होगा, कब होगा, कहाँ होगा, वो सब बातें चल रही है। और अब खबरें ये भी आ रही है कि उनकी तनख्वाह क्या होगी, जो मुझे पसंद नहीं बात करना, पर काफ़ी बातें हैं उसके बारे में। आ, आ, उससे ज़्यादा ज़रूरी बात है कि उनका सपोर्ट स्टाफ क्या होगा। आ, कायदे से अगर देखा जाए तो जो सपोर्ट स्टाफ है उनके लिए बीसीसीआई को बाकायदा एक ऐड निकालना पड़ेगा और उसके बाद उन सपोर्ट स्टाफ मेंबर्स का, प्रोस्पेक्टिव सपोर्ट स्टाफ मेंबर्स का जो अपॉइंटमेंट है वो एक प्रोसीजर के तहत होगा, जहाँ पे उनका इंटरव्यू सब जो है सिलेक्शन कमेटी करेगी और उसके बाद उनका अपॉइंटमेंट होगा। अ, पर आपको पता ही है कि ये काफ़ी बार ये तो एक फॉर्मेलिटी होता है, क्योंकि जो हेड कोच होता है वो चाहता है कि उसका सपोर्ट स्टाफ उसके चॉइस का हो। जहाँ तक बात है बैटिंग कोच की, कह रहे हैं कि शायद gautamgambhir खुद बैटिंग कोच का भार संभालना चाहेंगे, पर उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि उन्होंने अपेरेंटली अभिषेक नायर की मांग की है एज असिस्टेंट कोच। उसके अलावा फील्डिंग कोच के लिए कह रहे हैं कि टी दिलीप कंटिन्यू करेंगे एज फील्डिंग कोच। पर बीसीसीआई के प्रेस रिलीज में कल रात को जब साढ़े आठ बजे प्रेस रिलीज आया, उसमें ये कहा गया कि thank you very much Paras Mhambrey, Vikram Rathour और टी दिलीप, आपके फ्यूचर एंडेवर्स के लिए आपको बहुत बहुत मुबारकबाद पहले से ही। तो उन्होंने अपने तरह से तो thank you कह दिया, पर यहाँ पर वो किस तरह से वो बनेंगे पता नहीं। bowling coach की जहाँ तक बात है, बात ये चल रही है कि शायद विनय कुमार या लक्ष्मीपति बालाजी या ज़हीर खान, तीनों में से कोई एक बनेगा। मुझे पता है काफ़ी लोग कह रहे हैं कि यार विनय कुमार का क्या रिकॉर्ड है, पर यार bowling coach की जो रिक्वायरमेंट है वो कोचिंग जानना ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि उसका प्लेइंग रिकॉर्ड ज़्यादा जानना ज़रूरी है। अगर ऐसी बात होती तो विव रिचर्ड्स और इयन बॉथम और कपिल देव से ज़्यादा या ग्रेग चैपल से ज़्यादा सक्सेसफुल कोच कोई और नहीं होता। तो I think वो बात तो आपको परे कर देनी चाहिए। तो देखते हैं, आप पता चल जाएगा, बस स्क्रॉल करते रहिए क्योंकि बीसीसीआई का कोई भरोसा नहीं, कभी भी आ सकता है प्रेस रिलीज और बता सकते हैं कि लीजिए ये आपका नया सपोर्ट स्टाफ है। तो ये तो हो गया। और ये भी बता रहे हैं कि इस हफ्ते के एंड तक सिलेक्शन कमेटी मीटिंग होगा जहाँ पे gautamgambhir खुद शामिल होंगे और अजीत अगरकर की कवायद में जो सिलेक्शन कमेटी, अच्छा सिलेक्शन कमेटी में जो फिफ्थ मेंबर है सलील अंकोला के जगह जो आना है नॉर्थ जोन से, उसका अभी तक चयन नहीं हुआ, उनका इंटरव्यू हो चुका है, अब तक वो हुआ नहीं है, वो भी होना बाकी है। तो बहुत कुछ होना बाकी है, तो बहुत डेवलपमेंट हो गए, बहुत सारे नए चेहरे आने वाले, आने वाले हैं। तो श्रीलंका दौरे के लिए टीम चयन होना है, Hardik Pandya टी ट्वेंटी के कप्तान होंगे कह रहे हैं, और के एल राहुल ओडीआई टीम के कप्तान होंगे, जैसे मैंने कुछ दिन पहले कहा था। तो वो भी सिलेक्शन देखना बहुत दिलचस्प होगा, किसको पिक करते हैं किसको ड्रॉप करते हैं।
तो ये तो बात होगी अभी नए आने वाले रिजीम की। पिछले रिजीम की अगर बात करें तो खबर ये आ रही है कि rahuldravid ने जो पाँच करोड़ उनको मिलने वाले थे as bonus from the BCCI, उसमें से उन्होंने ढाई करोड़ मना कर दिया। उन्होंने कहा है बीसीसीआई को कि मुझे भी उतना ही मिलना चाहिए जितने मेरे बाकी कोचेस को मिल रहे हैं, अगर उनको ढाई करोड़ मिल रहे हैं तो मुझे भी ढाई करोड़ मिलना है। तो वो एक खबर निकल कर आ रही है। और तो ये तो थी इंडियन Cricket की बातें। उसके अलावा अगर देखें तो ये दुनिया में इर्द गिर्द आप देखें कि भारत और जिम्बाब्वे का तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला शुरू हो चुका है। वर्ल्ड कप के तीन विनर्स ग्यारह में शामिल हैं और इंग्लैंड में जेम्स एंडरसन का आखिरी टेस्ट मैच शुरू हो चुका है। न्यूजीलैंड में जो है Rachin Ravindra, Ben Sears, Will O'Rourke और जेकब डफी को पहली बार न्यूजीलैंड की टी Cricket बोर्ड ने कॉन्ट्रैक्ट्स दिया है और आजाज पटेल भी कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में वापस आ चुके हैं। और पाकिस्तान में एज यूजुअल तमाशा चल रहा है। वहाब रियाज और जो अब्दुल रजाक है उनको सिलेक्शन कमेटी से बाहर कर दिया गया। और अब जो है वहाब रियाज ने वादा किया है कि वो तांडव करेंगे और बताएँगे कि वो आखिर हुआ क्या था। और मंसूर राना जो टीम के मैनेजर थे उनको भी सैक कर दिया गया है। तो और ये भी कहानी बाहर चल रही है कि शायद शाहीन अफरीदी की लड़ाई हो गई थी किसी के साथ वर्ल्ड कप में। ये सब डिस्ट्रैक्शन है, तमाशा है पाकिस्तान Cricket में, हमेशा मज़ा आता है देखने को, पर अब तो सबसे ज़्यादा मज़ा इंडियन Cricket में ही आता है। चलिए, ये तो थी बातें आज Cricket की, और भी बातें होगी और बात करेंगे उस पर। और इसी तरह चैनल को सपोर्ट करते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की घंटी बजाते रहिए और चैनल को साथ बने रहिए। Good bye for now.